स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों इस वक्त अगर आप Mutual Funds के अंदर पैसे को निवेश करना चाहते हैं तो फिर आपको फूंक फूंक कर कदम रखना होगा, क्योंकि अभी मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर है। सेंसेक्स अपने हाई लेवल टच कर चुका है, निफ्टी ने अपने हाई लेवल बना लिए हैं। लगातार Mutual Funds में पिछले एक साल से रिटर्न आपको कमाल का मिला है, क्योंकि स्टॉक मार्केट ने सबसे ज्यादा रिटर्न पिछले दो साल के अंदर आपको दिया है। लेकिन अभी अगर आप Mutual Funds में लमसम पैसे को निवेश करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना चाहिए या फिर निवेश कर देना चाहिए, क्योंकि अगर आप निवेश कर रहे हैं और किसी ऐसे FUND के अंदर आप पैसे निवेश करते हैं जिसमें अगर फ्यूचर में थोड़ा सा करेक्शन आता है तो यहाँ पर आपको लॉस हो सकता है। अगर आप ये सोच रहे हैं तो इससे पहले आपको ये जरूर जानना चाहिए कि अगर मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास हो तो उस वक्त हमें कैसे और किस तरह से पैसे को निवेश करना चाहिए, किस FUND में पैसे को निवेश करना चाहिए या फिर हमें करेक्शन का वेट करना चाहिए, क्योंकि Mutual Funds के अंदर लगातार पिछले दस बारह साल से रिटर्न काफी जबरदस्त मिला है और अभी भी Mutual Funds के अंदर आपको एक शानदार ग्रोथ मिल सकती है। लेकिन अगर आप Mutual Funds का रिकॉर्ड देखेंगे और पिछले दस साल का किसी भी बेहतरीन FUND का चार्ट उठाकर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर शॉर्ट टर्म में आपको बहुत बार करेक्शन मिले हैं। एक बड़ा करेक्शन आपको साढ़े पाँच परसेंट का चार्ज उनको जरूर मिला है। इसके अलावा अगर हम अभी लॉन्ग टाइम की बात करें दो साल की, तो कोई भी एक बड़ा करेक्शन हमें नहीं मिला है। लेकिन अगर आपको आने वाले टाइम में यहाँ से एक बड़ा करेक्शन मिलता है आठ दस परसेंट का, तब आपको क्या करना होगा, या फिर अगर आप अभी पैसे निवेश करना चाहते हैं Mutual Funds में तो अभी आप किस FUND के अंदर पैसे निवेश करें, लेकिन जब करेक्शन मार्केट में आ चुका हो उस वक्त आपको क्या करना होगा उस पैसे का जो आप आज निवेश करेंगे। अगर आप दोस्तों ये सारी चीज समझ लेते हैं तभी आप Mutual Funds के अंदर शॉर्ट टाइम में भी और लॉन्ग टाइम में भी पैसे को बना सकते हैं, क्योंकि निवेश करना काफी आसान है, लेकिन आप अपने पैसे को अगर मैनेज करना सीखते हैं तभी आप एक बड़ा FUND बना पाते हैं। Mutual Funds में आपको बहुत सारे ऐसे plan मिलते हैं जिन्होंने एक साल में आपको सौ परसेंट से ज्यादा भी रिटर्न दिया है और कुछ plan ऐसे भी हैं जिन्होंने सत्रह परसेंट तक रिटर्न दिया है। लेकिन आपको किस plan के अंदर पैसे को निवेश करना है, यानी किस Mutual Funds के अंदर, उस FUND में जिसमें पहले से एक सौ अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न मिल चुका हो या फिर उस FUND के अंदर जिसमें अभी आपको सत्रह परसेंट का रिटर्न मिला हो। अगर आप ये सोचेंगे तो यहाँ पर आपको ये जरूर पता होना चाहिए कि आपको कब और किस टाइम किस FUND के अंदर पैसे को निवेश करना होगा। दोस्तों सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि अगर मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है और मार्केट के अंदर कोई करेक्शन अगर आने वाला होगा तब आपको सबसे ज्यादा रिस्क होगा ऐसे FUND के अंदर जिसने अपने हाई लेवल बना रखे हैं। यानी यहाँ पर अगर पिछले एक दो साल के अंदर उस FUND ने आपको सौ परसेंट तक रिटर्न मिला है तो यहाँ पर उस FUND के अंदर करेक्शन अगर आता है तो काफी तेजी से आपके पैसे पर डाउनफॉल भी दिख सकता है। लेकिन अगर आप किसी ऐसे FUND में पैसे निवेश करते हैं जिस FUND ने लगातार एक अच्छा स्टेबल रिटर्न दिया हो तो उस plan में आप कम पैसे से भी एक बड़ा FUND बना सकते हैं। अभी मार्केट ऑल टाइम हाई के आसपास है तो इस वक्त अगर आपको लमसम पैसा निवेश करना है तो ऐसे FUND में पैसे निवेश करें जिसमें आपको एक स्टेबल रिटर्न मिलता रहे और मार्केट के अंदर अगर कोई करेक्शन आ जाता है तो यहाँ पर आपको तब भी कोई बड़ा करेक्शन नहीं मिलेगा। उस वक्त भी आपके पास ये मौका होगा कि यहाँ से आप पैसे निकाल कर करेक्शन के बाद किसी ऐसे FUND में निवेश कर सकते हैं जिसमें आपको शॉर्ट टाइम में एक अच्छा FUND मिल जाए।
दोस्तों, आज हम जिस FUND की बात करने वाले हैं ये HDFC का सबसे धाकड़ FUND है, HDFC का FLEXI CAP FUND. दोस्तों, इस plan के अंदर अगर रिटर्न की बात की जाए तो एनुअलाइज FUND का रिटर्न 17.77% है। पिछले पाँच साल में FUND ने 21% रिटर्न, लास्ट थ्री ईयर में 27%, लास्ट वन ईयर में 46% और सिक्स मंथ में FUND ने 21% से ज्यादा रिटर्न दिया है। दोस्तों, इस plan में अगर आपको कोई बड़ा करेक्शन मिलता है तब भी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर FUND ने लगातार आपको एक स्टेबल रिटर्न दिया है। दोस्तों, अभी आपको 17% का रिटर्न है और यही रिटर्न अगर मिल जाता है, अभी आप अठहत्तर हजार रुपए निवेश करते हैं तो यहाँ पर छह साल में इससे आप दो लाख रुपए तक FUND बना सकते हैं। इसमें एक लाख बाईस हजार रुपए का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप निवेश करते हैं बारह साल के लिए तो यहाँ पर अठहत्तर हजार से आप पांच लाख तेरह हजार रुपए का FUND बनाएंगे, चार लाख पैंतीस हजार का रिटर्न होगा। लेकिन अगर आप अट्ठारह साल के लिए पैसे निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप तेरह लाख सोलह हजार रुपए का FUND बनाएंगे, बारह लाख अड़तीस हजार का रिटर्न होगा। अगर आप निवेश करते हैं चौबीस साल के लिए तो अठहत्तर हजार रुपए का निवेश करके आप तैंतीस लाख सतहत्तर हजार रुपए का FUND बनाएंगे, इसमें बत्तीस लाख निन्यानवे हजार का रिटर्न होगा। और अगर आप तीस साल तक पैसे को निवेश करते हैं तो यहाँ पर आप अठहत्तर हजार का निवेश करके कुल छियासी लाख रुपए तक FUND भी बना सकते हैं। लेकिन अगर आप किसी ऐसे FUND में निवेश करते हैं जहां पर रिटर्न बहुत ज्यादा हाई हो तो इस टाइम दोस्तों मार्केट ऑल टाइम हाई पर है, तो यहाँ पर पैसे पर रिस्क जरूर है। लेकिन अगर हम इस plan की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर पोर्टफोलियो काफी स्ट्रांग है और ये दिग्गज ऐसी कंपनी शामिल है पोर्टफोलियो में जिनके अंदर आपको एक अच्छा रिटर्न भी मिल सकता है, क्योंकि ये ऐसी कंपनी है अगर कोई करेक्शन आता है तो उसे काफ़ी अच्छे से फेस कर लेती हैं और शॉर्ट टाइम में थोड़ा बहुत करेक्शन दिखाने के बाद वापस से जब मार्केट में रिकवरी होती है तो सबसे अच्छा रिटर्न आपको यही कंपनी देती है। पोर्टफोलियो में कुल मिलाकर 53 कंपनी है और ये एक से एक दिग्गज कंपनी है। इसमें चाहे से हम HDFC की बात कर लें, ICICI bank, Axis bank, Cipla, Bharti Airtel, Kotak Mahindra bank, HCL technology, SBI life insurance company, यानी कि दोस्तों ये ऐसी कंपनी जिनमें पोटेंशियल ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा है और अगर आप आज पैसा निवेश करते हैं तो यहाँ से आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलने की उम्मीद भी है। जबकि FUND के अंदर इक्विटी में 86% पैसे को यूज किया गया है और कैश में करीब साढ़े नौ परसेंट, जबकि पोर्टफोलियो को डिवर्सिफाई किया गया है अलग अलग सेक्टर में। सबसे ज़्यादा पैसा फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर, हेल्थ केयर में, अदर सेक्टर के स्टॉक, टेक्नोलॉजी, कंस्ट्रक्शन और ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर निवेश किया गया है। FUND के अंदर रिस्क कम है क्योंकि FUND का बीटा सिर्फ 0.88 है, यानी एक से अगर FUND का बीटा कम है तो माना जाता है कि FUND ने कम रिस्क के साथ प्रॉफिट काफी अच्छा दिया है। और दोस्तों FUND के एनएवी का प्राइस एक हजार नौ सौ उनसठ रुपये है, यानी करीब साढ़े उन्नीस सौ रुपये एनएवी का प्राइस है। अगर आप लमसम पैसा निवेश करते हैं तो आपको करंट एनएवी के प्राइस से ही यूनिट लॉट की जाती है। FUND की रेटिंग फोर है और चौवन हजार छह सौ बानवे करोड़ रुपए FUND का यूएम है, यानी यहाँ पर यूएम भी काफी बड़ा है। और दोस्तों FUND के अंदर अगर आप लमसम पैसा निवेश करते हैं तो कम से कम पांच हजार रुपए से आप लमसम भी पैसा डाल सकते हैं। FUND के अंदर खर्चा एक्सपेंस रेशियो 0.78% है और एग्जिट लोड यानी एक साल से पहले अगर आप पैसे को निकालते हैं तो आपको सिर्फ एक परसेंट एग्जिट लोड चार्ज देना होगा। Mutual Funds में अगर आप लॉन्ग टाइम पैसा निवेश कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको सिर्फ दस परसेंट एल टी सी जी टैक्स देना होता है एक लाख से ज्यादा प्रॉफिट पर एक साल में। FUND को रोशनी जैन और ध्रुव मैनेज कर रहे हैं। जबकि अगर हम बात करते हैं यहाँ पर HDFC mutual fund house की, तो दोस्तों रैंक टोटल एसेट के हिसाब से सेकंड नंबर पर है। 1999 में ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था और करीब 7 लाख करोड़ रुपए के आसपास HDFC का यूएम है। तो दोस्तों म्यूचुअल फंड plan के अंदर अगर आप मार्केट में ऑल टाइम हाई के आसपास एंटर होना चाहते हैं Mutual Funds में निवेश करने के लिए, तो आप किसी भी ऐसे फंड के अंदर पैसे निवेश ना करें जिसमें रिस्क ज्यादा हो, जैसे स्मॉल कैप या फिर मिड कैप। इन कंपनियों में अगर मार्केट में कोई करेक्शन आता है तो सबसे ज़्यादा करेक्शन यहीं देखने के लिए मिलता है, जबकि लार्ज कैप कंपनी में आपको करेक्शन के टाइम पे भी कोई ज़्यादा इंपैक्ट दिखाई नहीं देता है। शॉर्ट टर्म में भले ही आपको थोड़ा बहुत करेक्शन दिखे, लेकिन जब रिकवरी होती है मार्केट में तो सबसे अच्छा रिटर्न आपको इन्हीं funds के अंदर मिल जाता है। Mutual Funds में आपको शॉर्ट टर्म में जरूर करें, Mutual Funds में आपके पैसे पर शॉर्ट टर्म में रिस्क जरूर है, लेकिन अगर आपका टारगेट है 8 से 10 साल पैसे निवेश करने का, तो फिर यहाँ पर आप एक बड़ा फंड भी आसानी के साथ बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप जरूर बताइए। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जरूर शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।